Hello friends and my dear students, एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज का टॉपिक है औसत। औसत में जो तापमान वाले प्रश्न पूछे जाते हैं उन्हीं को आज हम देखेंगे। और आज आपके कॉन्फिडेंस का जो टेम्परेचर एकदम बढ़ेगा, क्योंकि वेरी शॉर्ट ट्रिक ज़बरदस्त तरीके से चलेगा। तो आइए देखते हैं क्या है। पहला क्वेश्चन है गाइस, सोमवार, मंगलवार, बुधवार का औसत तापमान 35 डिग्री सेल्सियस है और मंगलवार, बुधवार और गुरुवार का औसत तापमान 42 डिग्री है। यदि गुरुवार का तापमान 31 डिग्री सेल्सियस हो तो सोमवार का तापमान क्या होगा? एक तो इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं और एक दूसरे टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं जो रेशियो या बटे में दिए होते हैं, उनको तो बहुत आसान तरीके से भी करेंगे हम लोग। तो पहले आइए ये सवाल देखते हैं क्या है, और ये वीडियो पूरी आप देखिएगा, एकदम आपको समझ में आ जाएगा कि ये तापमान वाले क्वेश्चन कैसे करे जाते हैं। तो देखिए क्या है, सबसे पहले इसको जैसे जो लिखा है सोमवार, मंगलवार, बुधवार, इसका आप ऐसे लिखिए, ठीक है। तो सोमवार, सोमवार प्लस मंगल प्लस बुध, और औसत तापमान कितना दिया गया है, 35 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, 35 डिग्री सेल्सियस दिया गया है। तो इसको लिख लीजिए जो है 35 इंटू कितने दिन है, देखिए 1 2 3, तो 3, ठीक है, बराबर इसका आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो तीन तरीका नौ, पाँच तीन पंद्रह, मतलब कि 105, ये आ गया, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या कह रहा है, मंगलवार, बुधवार, ठीक है, तो इसको नोट करिए, प्लस बुध प्लस गुरु, और इसका क्या दिया गया है, 42 डिग्री सेल्सियस, बयालीस इंटू कितना दिन, ये भी 3 दिन है, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करिए तो आएगा कितना, 126, ठीक है, ये इतना हो गया। इसको आप ऐसे बटे खींचिए, अब जो साइन है उसको चेंज कर दीजिए, माने कि प्लस है तो माइनस कर दीजिए, ठीक है, माइनस माइनस, और यहाँ पे भी हम माइनस करेंगे, ठीक है, इतना हो गया। अब देखिए जो अपोजिट साइन को काटे, मतलब मंगल से मंगल कट गया, ठीक है, और बुध से बुध कट गया। हम्म, अब जो बचा है उसको आप नोट कर लीजिए, माने बचा क्या, तो सोमवार मतलब कि सोम और माइनस गुरु, गुरुवार बराबर, इसको घटाएंगे आप तो आएगा कितना, अब देखिए 105 में से 126 घटाएंगे तो आएगा कितना, माइनस का 21, ठीक है, इतना हो गया। अब देखिए गुरुवार का जो तापमान है वो 31 डिग्री, तो यहाँ पुट कर दीजिए, मतलब कि सोमवार माइनस गुरुवार तापमान इकतीस डिग्री, तो यहाँ लिख दीजिए इकतीस बराबर माइनस इक्कीस। बस इसी को सॉल्व कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। तो सॉल्व क्या करना है, देखिए सोमवार, तो सोम बराबर इसको ले आएंगे तो प्लस इकतीस हो गया, ठीक है, और ये माइनस है, ये माइनस इक्कीस, इसको कर सॉल्व कर दीजिए तो ये हो जाएगा इकतीस में से इक्कीस गया तो दस डिग्री सेल्सियस आंसर। ठीक है गाइस, कितना आसान है। आइए नेक्स्ट सवाल देखते हैं जिससे आपको और क्लियर हो जाए। दूसरा सवाल है गाइस इसी तरह का, जैसे भी हमने बताया, किसी सप्ताह में सोम, मंगल, बुध तथा गुरुवार का औसत अड़तीस डिग्री सेल्सियस था। मंगलवार, बुधवार, गुरुवार तथा शुक्रवार का औसत तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस था। यदि सोमवार का तापमान तीस डिग्री सेल्सियस था तो शुक्रवार का तापमान कितना होगा? हम वैसे ही करेंगे। देखिए सोम, मंगल, बुध, गुरु दिया, इसको लिख लीजिए आप जो है, सोम प्लस मंगल प्लस बुध और प्लस गुरु बराबर कितना डिग्री, अड़तीस डिग्री सेल्सियस, मतलब अड़तीस गुणे कितने दिन है, चार दिन है, तो चार कर दीजिए। इसको आप जब गुणा कर देंगे तो आएगा कितना, एक सौ बावन। ठीक है, उसके बाद देखिए क्या कर रहा है, फिर क्या है कि मंगल बुध, तो फिर लिखिए इसको मंगल प्लस बुध प्लस गुरु और प्लस शुक्र। ठीक है, इसको कितना है देखिए चालीस डिग्री सेल्सियस है, तो चालीस गुणे कितना है, ये भी चार है तो चार कर दिया, चार चौक सोलह माने कि एक सौ साठ आ गया। ठीक है, अब इसका साइन चेंज कर दीजिए, मतलब कि ये प्लस है तो इसको माइनस कर दीजिए, माइनस माइनस और यहाँ पे भी माइनस। ठीक है, अब इसको देखिए जो प्लस माने कि अब सेम सेम कट गया, कट गया और कट गया, बचा क्या, सोमवार, सोमवार और आपका माइनस शुक्रवार। ठीक है, बराबर इसको आप घटाएंगे, माने एक सौ बावन में से एक सौ साठ घटाएंगे तो आएगा कितना, माइनस आठ। ठीक है गाइस, यहाँ तक आपको एकदम क्लियर होगा, कुछ नहीं करना, जैसे बोला वैसे लिख देना है। उसके बाद साइन चेंज करके जो सेम सेम उसे काट दीजिए, जो बताओ उसको एज it is उतार लीजिए। उसके बाद देखिए क्या है कि सोमवार तो ये है ही है, और किसका टेम्परेचर फिर दिया है, सोमवार का तापमान तीस डिग्री सेल्सियस और शुक्रवार का पूछा है। ठीक है, तो सोमवार का दे ही दिया है, देखिए सोमवार का तापमान तीस है, तो यहाँ पे हम क्या करिए तीस लिख दीजिए सीधा सीधा, तो ये हो गया तीस डिग्री दिया है, तीस माइनस शुक्रवार का पूछा है, शुक्र लिखिए बराबर माइनस आठ। ठीक है, ये हो गया। उसके बाद कुछ नहीं करना है। अब शुक्रवार बराबर शुक्रवार बराबर ये आपका उधर चला जाएगा, या इसको आप इधर ले आइए तो ये हो गया तीस आठ अड़तीस डिग्री सेल्सियस आंसर। ठीक है गाइस, कितना आसान था और एकदम आसान तरीके से हम लोगों ने कर लिया। अब आइए टाइप टू देखते हैं, जो कि बहुत धांसू ट्रिक से करेंगे जो है। टाइप टू का क्वेश्चन है गाइस, और ये सभी एग्जाम आपके एसएससी, रेलवे और प्रतियोगिता जितने भी परीक्षाएं होती हैं सभी में पूछे गए हैं। तो आइए देखते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। तो देखिए क्या है, इसको तो दो सेकंड में हम लोग बस उड़ा ही देंगे। देखिए क्या है, सोमवार, मंगलवार, बुधवार तथा गुरुवार का औसत तापक्रम तापक्रम साठ डिग्री फ़ारेनहाइट है और मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार का औसत तापक्रम तिरसठ डिग्री फ़ारेनहाइट है। यदि सोमवार और शुक्रवार के तापक्रम में इक्कीस अनुपात पच्चीस का अनुपात हो तो इन दिनों सॉरी इन दोनों दिन का ताप ज्ञात करना है। तो देखिए क्या करना है, इसे बहुत आसान है और एकदम मतलब बहुत जल्दी से करेंगे हम लोग। तो देखिए क्या पहले कितना दिया गया, औसत दोनों का ले लीजिए साठ डिग्री और तिरसठ डिग्री। तो ठीक है, इसको ऐसे लिख लीजिए साठ और तिरसठ। ठीक है, ये इतना आपको समझ में आ गया, लिख लिया हमने जो है। और इनका क्या करिए, डिफरेंस कर दीजिए, माने इसको घटाइए तो देखिए कितना आएगा, इनका डिफरेंस कितना है, तो तीन का है तो तीन लिख दिया। ठीक है, अब देखिए अब आगे वाला हम काम करते हैं। यहाँ क्या दिया गया, सोमवार और शुक्रवार का कितना है, मतलब कि सोमवार और बटे शुक्रवार। ठीक है, इसका कितना दिया गया है, इसका है इक्कीस, माने सोम इक्कीस है और शुक्र कितना है, पच्चीस है। ठीक है, अब देखिए इनका डिफरेंस कितना होगा जो है, ठीक है, इनका डिफरेंस देखिए तो इक्कीस और पच्चीस का डिफरेंस है चार का जो है। ठीक है, तो ये बटे चार कर दिया हमने। ठीक है, उसके बाद ये कितने दिनों का था जो है, माने एक दो तीन, तीन और चार, चार दिनों का था, तो चार के क्या करा दीजिए यहाँ पे मल्टीप्लाई, बस इसको सॉल्व कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो चार से चार कट गया, आया कितना तीन, तीन आया गाइस, और इसी तीन का यहाँ पे क्या कर दीजिए मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो इक्कीस तिया कितना होता है, इक्कीस तिया होता है तिरसठ और पच्चीस तिया पचहत्तर, मतलब कि सोमवार का जो तापक्रम है वो तिरसठ डिग्री सेल्सियस है, फ़ारेनहाइट है तो फ़ारेनहाइट, सेल्सियस और सेल्सियस, तो फ़ारेनहाइट है। और शुक्रवार का जो है आपका पचहत्तर डिग्री फ़ारेनहाइट है। ठीक है, अगर सिर्फ शुक्रवार पूछता तो हम पचहत्तर बताए थे, सोमवार पूछता तो तिरसठ बताते। यहाँ पे दोनों दिनों का पूछा है तो तिरसठ और पचहत्तर, कितना आसान है। ठीक है, कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको करना क्या है कि जो रेशियो दिया गया है उसको लिख लीजिए, इनका डिफरेंस लिख लिया, और जो बटे में माने कि जो रेशियो है उसका डिफरेंस करके यहाँ लिख दीजिए, और जितने दिनों की संख्या उसका मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। आइए एक सवाल और देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोम से बुध तक का औसत सैंतीस डिग्री सेल्सियस था, मंगल से बृहस्पतिवार का इतना था। तो यहाँ पे बटे में दिया गया है, ठीक है, हम क्वेश्चन पढ़ने में टाइम नहीं जाया करेंगे, हम सीधा सीधा अप्लाई करेंगे जो है। तो देखिए दो सेल्सियस दिया कि ये दिया गया है और एक ये दिया गया है, तो इसको एज it is आप लिख लीजिए, मतलब कि सैंतीस और चौंतीस, ठीक है, और इनका डिफरेंस करेंगे तो सात चार का डिफरेंस कितना होगा, तीन का होगा, हमने तीन यहाँ पर लिख दिया। उसके बाद देखिए क्या है, सोमवार के तापमान चार बटे पाँच है, मतलब इसको आप या तो डायरेक्ट समझ सकते हैं, नहीं तो आपको मैं ऐसे बताता हूँ। कह रहा है कि बृहस्पतिवार बृहस्पतिवार बराबर सोमवार और सोमवार के तापमान का, तो का माने इंटू होता है, तो सोमवार का चार बटे पाँच। अब इसको यहाँ ले आइए, मतलब कि बृहस्पति बटे सोम बराबर चार बटे पाँच, मतलब कि बृहस्पतिवार का चार हो गया, सोम का पाँच हो गया। अब इनका डिफरेंस देखिए कितना है, एक का डिफरेंस है, तो यहाँ पे हमने एक लिख दिया। और दिनों की कितनी संख्या, सोम से बुध, माने सोम मंगल बुध तीन दिन आ रहे हैं, तो तीन का हमने मल्टीप्लाई करा दिया, ठीक है। एक से कोई मतलब यहाँ पे निकला नहीं, तो तीन तरीका कितना हो गया, नौ। इसी नौ को यहाँ पे इंटू कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो चार गुणे नौ, पाँच गुणे नौ, ठीक है, तो ये हो गया आपका मतलब पाँच नवा, ये चार नवाई छत्तीस और पाँच नवा पैंतालीस। इसका मतलब ये हो गया गाइस, पूछा किसका है, बृहस्पतिवार के तापमान कितना था, तो बृहस्पतिवार के क्या है छत्तीस डिग्री और थर्टी डिग्री सेल्सियस, सही हमारा क्या हो गया आंसर हो गया, ठीक है। चार नवाई छत्तीस, यहाँ पे जगह नहीं था इसलिए मैंने यहाँ सॉल्व कर दिया, ठीक है। तो आई हो आपको समझ में आ गया होगा। इस तरह के सवाल बहुत आसान होते हैं और इसी तरह का हमें करना होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है गाइस, पंद्रह जून 2020 को दिल्ली, कोलकाता और मुंबई का अधिकतम तापक्रम इतना था और चेन्नई का अधिकतम तापमान क्या था हमसे पूछा, यदि इन शहरों का औसत अधिकतम तापमान इतना हो, माने इन शहरों का मतलब कितने टोटल चार शहर हो गए, तो चार शहरों का औसत तापमान तापमान पैंतीस दिया गया है, मतलब कि चार गुणे पैंतीस कितना हो जाएगा ये, चार तिहाई बारह, पाँच चौक बीस, मतलब कि एक एक सौ चालीस, ठीक है, ये हो गया। अब क्या करना है, क्वेश्चन देखिए क्या है। अब ये अलग अलग जो दिया गया है टेम्परेचर, इसको आप जोड़ लीजिए जो है, मतलब कि पैंतीस, तैंतीस और चौंतीस, तो पाँच चार नौ, तीन ये बारह और तीन ये हो गया आपका एक सौ दो, ठीक है। अब एक सौ दो यहाँ इतना आ गया, टोटल कितना था, इतना था, बस इसको इसमें से घटा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। चेन्नई पूछा है, मतलब कि चेन्नई बराबर 140 था ही जो टोटल था, इसको आप घटा दीजिए 102, तो कितना आया जो है 38 डिग्री सेल्सियस चेन्नई का तापक्रम आ गया। कितना आसान सवाल, इतना लंबा चौड़ा, सॉल्यूशन एकदम छोटा सा, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ये लिखा, आप समझ गए, ठीक है। आइए नेक्स्ट, किसी सप्ताह के प्रथम चार दिनों का औसत तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस तथा अंतिम चार दिनों का औसत तापमान इकतालीस डिग्री सेल्सियस था। यदि पूरे सप्ताह का औसत तापमान उनतालीस डिग्री सेल्सियस हो तो चौथे दिन का तापमान हमें निकालना है। मैं इस वीडियो में आपको हर टाइप का सवाल कवर कर दिया और ये लास्ट सवाल है। I hope आपको समझ में आ गया होगा, बहुत आसान तरीका मैं बता रहा हूँ, ठीक है। और अगर अच्छा लग रहा हो तो मेरे चैनल को एकदम सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और लाइक करिए, ठीक है, जिससे आपको और अच्छी अच्छी वीडियोज़ इस तरह से मिलती रहो, मेरा भी मनोबल बढ़े, ठीक है। तो इस सवाल को देखते हैं क्या है। तो कह रहा है कि पूरे सप्ताह का औसत तापमान इतना है। पहले आप टोटल देख लीजिए कितना हो रहा है। तो पूरे सप्ताह का मतलब कितना, सात, एक वीक में सात दिन होते हैं, तो सात गुणे उनतालीस, इसको करेंगे आप कितना है, दो सौ तिहत्तर आ गया, ठीक है। उसके बाद क्या कर रहा है कि किसी सप्ताह के प्रथम चार दिनों का औसत तापमान इतना है, तो चार दिनों का औसत तापमान मतलब कि चार गुणे सैंतीस बराबर ये हो जाएगा आपको कितना, एक सौ अड़तालीस, ठीक है। और उसके बाद बोला कि अंतिम चार दिनों का औसत इतना है, तो अंतिम चार दिन का मतलब कि चार गुणे इकतालीस बराबर एक सौ चौंसठ, ठीक है। इसको अब देखिए क्या है, इसको जोड़िए तो चार चार कितना हो गया आप, आठ हो गया, आठ दिन बराबर, इसको जोड़ लीजिए तो कितना होगा, इसको जोड़िए आप जो है तो ये हो जाएगा आपको तीन सौ बारह, ठीक है गाइस, तीन सौ बारह हो गया। अब देखिए, अब यहाँ पे सात दिन टोटल सात दिन बराबर इतना हो गया, आठ दिन इतना, मतलब कि अब एक वीक में आठ दिन कैसे, तो क्यों, क्योंकि यहाँ पे दो बार काउंट हो चुका है, ठीक है। जो चौथा दिन है वो दो बार काउंट हुआ, तो अब क्या करिए, बस इसको इसी में से घटा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो तीन सौ बारह में से दो सौ तिहत्तर को घटा दीजिए, दो सौ तिहत्तर को घटा दीजिए और आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। तो ये हो जाएगा कितना, बारह में से तीन गया नौ और ये हो गया तीन, ठीक है गाइस, दस में से सात गया तीन, तो उनतालीस डिग्री सेल्सियस आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। I hope आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.